हमारे साथ बंगाल से लीना देवी जी स्वागत है आपका राम दंगली बताइए मैम सवाल करिए अलो सार नमस्ते जैहिन बंगाल वालो यह हैं थन्दा हो गर्मी हो या बरसा तो हर्मेशा पानी या रहते हैं पूरा पांगल खराब हो जाते हैं इसको कोई कि दवाइ बताई यह थीक ज़्रूर बताएंगे तो यह एक औशद्धी नए बंगाली में और शद्ध केते दवाई को इसलिए मैं औशदी कह रहा हूं हिंदी में भी औशदी कहते हैं तो ज़र बोलने का तरीका औशद है ऐसे बोलते हैं तो उसका नाम है गौन्द चिलगोजा गौन्द चिलगोजा चिलगोजे का गौन्द ये असली लेना आपकी जिम्मेदारी है बस एक चिटकी गौन्द चिलगोजा जितना इस चिटकी में आया है ये राव मैटेरियल कच्चा है कच्ची दवा है जाकर मैं फीकी देखने में मिट्टी जैसा कलर होता है इसका बस रूजा ना खा लिया करिये और एक चिटकी में जितना खाने का सोड़ा है दो गिलास पानी में डालें और ये पानी में मिलाकर इस पानी से एक चिटकी गौन्द चिलगोजा खा ले जिनको भी इस तरह के परिशानी है दाने निकलते हैं, ठीकी नहीं होते हैं, पानी निकलता है उनमें से तो ये मेरी नजर में दुनिया का अच्छा नस्खा है जो ऐसी चीजों को कंट्रॉल कर सकता है वारणसी से हैं मुहम्मद साइद, स्वागत है आपका वालेकूम, वालेकूम सालमसी, वालेशलाब। कि अपने का इंजिक्टन लगेगा, इस इसनों होता भी है या इंजिक्टन लगवाना जरूर भी रहता है। ठीक, अच्छा देखिए, यह लोहा है यह अगर लग जाए तो जरूर लगवाना चाहिए टेटनस का इंजिक्टन, नहीं तो यह जिसम में जहर पहला देता है और वो जब पता चलता है तो इतना देर हो चुकी होती है, किसी सूरत फिर फाइदा नहीं होता। जरूरी नहीं है कि आपको लोहा लगने से यह हो जाए, लेकिन लोहा लगे तो लगवाना जरूरी है, क्यूंकि पिर जान के लाले पड़ जाते हैं। हमें पता चलता है कि हमें इतना खतरनाक हो गया है जहर पहल गया है कि कंट्रोल भी नहीं हो सकता तो लगवाना अच्छा है और वजन कम हो रहा है तो आप चेक कराएं अपना थाइराइड कई वजन कम करने वारा थाइराइड तो नहीं हो गया वरना इससे वजन बढ़ना चा तो आपको फाइदा मुम्किन है जी धेरदून से हैं कावेरी जी स्वागत है आपका हलो मैम नमस्कार जी नमस्कार मैम जाहिन स्वागत कावेरी जी का हाथ स्वागत आप कैसे हैं थेंक्यू क्या बहुत अच्या बताई हैं अर एक संपयर करूं पुछ बैस में यही कह सकती हूं यह सी व्याद में और आप चांस है, तो फिर विना सुर्य हसान के तो प्रोग्राम नहीं होता ना, हम लोग भी चुम्टमाते हैं, चमकते हैं आप लोगों की महर्वानी से, कुछ अच्छा कभी बुल जाते हैं, कभी आप से तारीफ मिलती है, कभी शैल्जर में से, तो इस इस यॉर गेटनेस, आपकी रेटनेस है कि आप ऐसे हम लोगों को समझते हैं, और मैं सच कहूं कि मैंने उर्दू चैनल पर भी देखा था, सुना था एक बाचांस लग गया था प्रोग्रम, उसमें बहुत अपना अपन बहुत जादा अच्छा लगता है, तो मैं कमी देखती हूं, हाला कि अपकी बाचा बच्छा एक पूछा था, तो मुझे भी देखती हूं, इस अच्छा था पूछा था हां, इसलिवार्माने एक पूछाता करना करते हैं, तो मुझे भी याद ही नेचा पूछाता, पर पूछना था था हूं से, बट मेरा जो प्रस्च्ण है, एक हवाले बच कि FKR तो आप FET के लाब आप क्या काम हो सकता है किस तरह से उसको और किसी नुश्किय में लिया जा सकता है क्योंकि किसी ने मंगवाया था वो मेरे पास आगया है अब तुनों ने लिया नहीं तो FKR मेरे पास पड़ा हुआ है S for South Africa Pardon? S for South Africa F for FET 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 ठीके ठीके हाँ तो वो मेरे पास पड़ा हुआ है और बेकार जाएगा तो मैं सोच रही हूँ कि क्या और यूज़ को सकता है किसी और के काम आए या घर में किसी के काम आए So that I want to know and I wish you all the best बहुत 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 कि प्रामना है आप सब के लिए Thank you very much क्या बोलूं कुछ बोलने के लायक नहीं चूड़ते जी वो एक शेर मुझे याद आ रहा है कि उस गहरते नाहीत की हरतान है दीपक ये बहुत मशूर शेरे उर्दु शायरी का उस गहरते नाहीत की हरतान है दीपक शोला सा लपक जाए है आवास तो देखो ये आपकी नजर और वाक़ी देखिए हम लोगों का नाम होता है सेल जागा और मेरा वो ऐसे हैं जैसे हम फिल्म के अदाकार हूँ के नाम हमारा होता है दीखते हमें लेकिन हमारे पीछे बहुत सारे लोग जो कभी नजर नहीं आते हैं वो बड़ा काम करते हैं तब हम आप तक हमारी पहुच होती है और इनके लिए भी कभी मैं दुआ करता हूँ आपने देखा हूँ कि क्यों कि इनने लोग जानते नहीं है इनका नाम गुमनाम रहता है तो हमें इनका भी बड़ा ख्यार लगना चाहिए और अच्छा लगता है कि एक शेर और मुझे याद आ रहा है कि आपने कहा ना सितारे और चांद और वगएरा तो यह और बात है खामोश खड़े रहते हैं आपके लिए पढ़ड़ा हूँ इसे यह और बात है खामोश खड़े रहते हैं फिर भी जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं और हमारे प्रोग्राम की रौनक हैं आप हमें भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है एफकेर से तालुक देखिए वो चर्बी को काटता है वजन को कम करता है और कॉलिस्टॉल को कम करता है या दिल के रोगी को दे सकते हैं जिसको हार्ट ब्लॉक की जो दिल कमजोर हो वजन कम करना हो और यह धनिये के साथ उस शक्त को दे सकते हैं जिसको थाइराइड हो मोटा कर रहा हो थाइराइड तो एक चमच धनिया और एक एपसूल ये दिन में एक बार या दो बार खाने से पहले दें तो थाइराइड को भी कंट्रॉल करता है बहुत बहुत शुक्ριा कावेरी जी हमारे साथ जुड़ने के लिए माम और इतना होसला पूझाए करने के लिए और आप मारे साथ जुड़ती हैं तो एक बात हकीम साभ ने कही थी कि जब आप बोलना शुरू करती हैं तो हम एकदम मन्त्रमुक्द से हो जाते हैं । हम चाहत से जो हकीम सहाब बताते हैं जो और लोगों की भी मदद करते हैं हमें इतना एप्रिश्येट करने के लिए मैं बहुत-बहुत शुक्रिया अगले कॉलर हैं हमारे साथ बिहार से आर्थी जी स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार सर इसा है कि हम प्यार से पतना से मैं बोल रहा हूँ और मुझे नमस्काद जी जी सर्थ हकीम साथ नमस्ते जाहिन स्वागा थे आप बोलते रही है आपकी आवाज आ रही है टीवी ना सुने थोड़ी देर बात करने पिर टीवी पर सुन लिए हमारा जवाब मैं आपको देख रहा हूँ चिजी में मेरे गर्दन के दोनों चरफ जो हदी जोनों तरफ तो उसी के दोनों चरफ जो हदी है दोनों तरफ इसी पर सफेद रंका इधर जो महीने से तो सफेद रंका दाग हो गया है तो यह जो है कोई इसमे में दर्द है में खुझ रहाच है पी घुट्वी के दोनों तरफ जो जो खड़ी है जो इसी तो पर सफेद रंका दाईने तरफ मेरे बांक दाईने तरफ सफेद रंका राग हो गया है दिलकुल हुआइथ है वो बिलकुल जो आपता चमीग है उस सब्सक्राइब करें इसको अब फुराईए यह उम्र और यह दाग और इस दाग से यह कीम डॉक्टर सब लोग बड़े परिशान रहते हैं कि इसमें टाइम बहुत लगता है अच्छा होने में और अगर आपको कोई तकलीफ नहीं है तो बहुत परिशान नहीं हूँ बगएर इस दवा के भी गुजारा कर सकते हैं यह खुद भी अच्छा हो सकता है कैलिशियम अगर नहीं लेते है अब एक हफ़ते में दो कैल्सियम की गोलिया तिन तिन दिन के फर्क से लिया करें अक्सर हम मगर यह जानते के चालिस साल के बाद किसी को भी हफ़ते में एक गोली जरूर लेनी चाहिए और मुम्किन हो अगर ज्यादा कमी हो तो हफ़ते में दो बार ले ले हो सकता इसी से अच्छ बनाना होगा लेकिन वो साल भर भी लग जाता है पूरा साल भी लग जाता है इसके लिए तो इसलिए कहरा हूं कि ना करें तो बहुत अच्छा है हम भी परिशान हो जाते हैं रिजल्ट बहुत देर में आता है पचास ग्राम बापची सो ग्राम अलसी सो ग्राम आवला सो ग्र मेती और सो ग्राम गौन मोरिंगा सफेद यह असली में गौन मोरिंगा सफेद नकल ही बहुत मिलता है इन सब को पाउडर बना के रखे एक ग्राम सुबह ले एक ग्राम शाम को और गरम पानी के साथ ले तो आपको फाइदा होना मुमकिन है तो सर आप जरूर ये नुस्का आएगा और आपकी फीडबेक कॉल का इंतजार हमें बेसबरी से रहेगा अगली कॉलर है मेरट से पूनम जी स्वागत है आपका मैं नमस्ते जी नमस्कार मैं दो महिने से मेरे तीन-चार सवाल है मैं और मैं दो महिने से अल्शी और गोंशीया खारी हूं और आपके हां से फासम आया है कि आप रुती्- Wonder¿ 2008 यह निया है फारोम मेरे एक महीने तक से दवाई से कोह्त असर नहीं हुआ हूआ एक महीने बाद मुश्य बहुत जाद तेस्ट रहता है यहांको में और तीसरा सवाल मेरा है, मेरा बेटा साफ नहीं बोलता, साड़े तीन साल का है और उसका रंग बहुत जाद है, ताम लाहे, मैं सोची थोड़ा साफ हो जाए, ऐसा कोई उपाई बता दो हुशे और चोटा सवाल है, मेरी बतीजी, सोले साल की हाइट बहुत कम है, और हेल्टी बहुत जादा है ठीक बच्ची जो 16 साल की है, गौन मौरिंगा सफेद, जल्दी से देना शुरू कर दे, रोज आना, एक बार एक ग्राम, दूद, पानी, या नारियल पानी के साथ, 24 घंटे, बस एक खुरा, गौन मौरिंगा सफेद ठीक है, आपको बहुत देर से दवा का असर हुआ, गौन सियाह से, और अब बढ़ा है दर्द, जबकि अब तो कम हो जाना चाहिए था, लेकिन काम कर रहा है वो, वज़ा क्या है, कि अगर आप कहना मानते हैं, जारू पहुचा नहीं करते हैं, ये वेस्टन टॉयलेट यू तेज है, जो कैपसूल के बारे में डॉक्टरस ने का है, वो उससे ज़्यादा तेज है, आप उसे ले सकते हैं, अलसी के साथ लें, और कौन सिया, खतम हो जाए तो आप वो ले सकते हैं, एक साथ नहीं ले सकते हैं, इन दोनों को, ये उससे भी तेज हैं, और पांच दिन लगातार दर्द की दवा ले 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 इसके साथ में, तो फिर आपको दर्द की बरदाश भी आ जाएगी, आपको दूसरे लोगों से थोड़ा ज्यादा वक्त में फाइदा होना चाहिए, आपके पाप बच्चा है, और अभी उसके लिए कोई इलाज मत लीजें, उसको गज जब वो दस साल का हो जाए, जैसे जैसे वो बड़ा होगा और सेहत मन होगा तो उसका रंग निखरेगा, तो मैं इचारा हूँ कि उसको कोई दवा न दी जाए, उसका खया लगा जाए, डाइट, और मेरे खयाल से तो आपको फाइदा होना मुम्किन है, आँखों में चिलगोजा आप एक चुटकी खा लिया करें, दस बीच दिन खाएं, तो यह पानी आना रुक सकता है, जै